तो सिंह राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, जय त्रिदेव, स्वागत है आप सभी का आज का अत्यंत ही महत्वपूर्ण और खास ज्योतिष कार्यक्रम में। तो दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कितनी देव आपको यह तोहफा देना चाहते हैं, वह भी आज। जी हां दोस्तों, त्रिदेव आपसे प्रसन्न हो चुके हैं और दो करोड़ रुपए का तोहफा देना चाहते हैं। आज दोस्तों आप यह समय धन से मालामाल होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली देवता आपसे प्रसन्न हो चुके हैं। यूं कहें कि आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं, जिसके कारण आज आपको मिलने वाली है दो करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, ब्रह्मा विष्णु महेश त्रिदेव ने दे चुके हैं आदेश, आपको भी हो जाना है अत्यंत सावधान और त्रिदेव के कही गई बातों का पूरी तरह से मान रखना है और चौबीस घंटे के अंदर आपको खास तौर पर सतर्क रहना होगा, क्योंकि ग्रह संकेत ऐसे बन रहे हैं जहां आपके हाथों पाप भी हो सकता है। दोस्तों, सबको अलविदा कहने का समय भी आ सकता है, लेकिन आप समय रहते जान जाएंगे तो इस मौके का फायदा उठाकर अपने किस्मत को भी चमका सकते हैं। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। कुछ ऐसी खास मौकों के बारे में हम आपको बताएंगे, कुछ ऐसे खास लम्हों के बारे में आपको बताएंगे जो आपको जीने हैं और जिनका आपको फायदा उठाना है। परंतु हां, कई बार जोश में आकर हम इंसान हो उसको खो बैठे हैं, जिसका नतीजा हमें बर्बादी के स्वरूप चुकाना पड़ता है। तो ऐसे में आखिर गलतियां क्या-क्या नहीं करनी है और किन-किन सावधानियां को पालन करना है, वीडियो के आगे हम आपको बताएंगे और महत्वपूर्ण उपाय भी मैं आपको बताए हैं, क्योंकि आने वाले चौबीस घंटे बड़े गंभीर है। आपको बहुत बड़ा धन लाभ हो सकता है, क्योंकि वर्मा विष्णु महेश त्रिदेव ने दे दिए हैं आदेश और आपको देना चाहते हैं बहुत बड़ा तोहफा दोस्तों, जिसके कारण आपकी जिंदगी में होने वाले हैं बहुत बड़े परिवर्तन। इसलिए आप दिल थाम कर बैठिए और आज किस वीडियो को अंत तक देखिए। जी हां दोस्तों, बहुत ही ज्यादा आपकी कुंडली का छानबीन करने के पश्चात और बहुत सारे ज्योतिषों से आपकी कुंडली का अच्छी तरह से विश्लेषण करवाने के पश्चात हम आप सभी के लिए विशेष तौर पर आज की वीडियो का निर्माण किए हैं। इसलिए आप इस वीडियो को मजाक ना समझें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों त्रिदेव आपको एक तोहफा देना चाहते हैं। और हां, इस बात का भी ध्यान रखें कि अगर आपको परमात्मा ईश्वर के नजर में छाना है तो अपने कर्मों को सुंदर बनाएं। दोस्तों, नए साल की कुछ शुरुआती दिनों में जो गुरु है वह मंगल ग्रह में है, जो आपको कहीं हद तक सहायता करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, वह आपके दिमाग में यह समय सकारात्मक ऊर्जाएं डालने वाले हैं, जिससे दोस्तों आपका दिमाग में अच्छा अच्छा विचार आएगा और ज्यादा पैसा कमाने का मार्ग भी आपको मिलेगा। जी हां दोस्तों, साथ में आपको दो अनमोल बड़े तोहफा भी मिलेगा। जी हां, यह त्रिदेव यानी यह तीन देवता आपके घर की रक्षा कर रहा है और अभी भी आप गलती कर रहे हैं, यूं कहें कि आपको भनक नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि त्रिदेव आपसे प्रसन्न हो चुके हैं और आपकी जिंदगी में जो भी परेशानियां हैं अब ब्रह्मा विष्णु महेश त्रिदेव मिलकर जड़ से खत्म करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, बिल्कुल अकेले में हो तभी देखना आज किस वीडियो को, क्योंकि मुझे अच्छी तरह से पता है कि तुम्हें पैसों की बहुत जरूरत है। आप पैसों के लिए दिन रात तड़प रहे हैं और आपके जीवन काल में पैसों से जो परेशानी है वह खत्म होने का नाम नहीं ले रही है, बल्कि दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और आपको ऐसा मौका नहीं मिल रहा है।
जी आपके सारे परेशानी तुरंत खत्म हो जाए। और दोस्तों, ना ही आपके जीवन में कोई ऐसा रास्ता है जिससे आप ज्यादा पैसा कमा सकते हैं और अपनी परेशानियों को जड़ से खत्म कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, जो कि दोस्तों हर एक इंसान की चाहत होती है। तो दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक एक बार जरूर देख लीजिए। जी हां दोस्तों, इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। लेकिन दोस्तों, यहां से मैं आप इस बात को सोचेंगे कि आखिर पैसों की दिक्कत किसको नहीं है। जी हां, पैसों की दिक्कत हर एक इंसान को होती है, लेकिन दोस्तों दूसरों में और आप में फर्क है और इस अंतर को यानी फल को आप तभी समझ पाएंगे जब आप आज की ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखेंगे। जी हां दोस्तों, क्योंकि आज किस वीडियो में हम आपके जीवन काल की सबसे बड़े मूल मंत्र आपको बताने वाले हैं, जो कि दोस्तों आपकी जीवन काल में होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। जी हां दोस्तों, क्योंकि अक्सर आपकी जिंदगी में ऐसा हुआ है कि आप एक परेशानी से बाहर आते हैं तो वहीं आपके जीवन में दूसरी परेशानी भी खड़े हो जाती है। और ऐसा बात भी नहीं है क्या आपकी जीवन में पैसा नहीं आया है, आपकी जिंदगी में पैसा तो बहुत आया है, लेकिन आपकी जिंदगी में पैसा इधर से आते हैं तो फिर उधर चले जाते हैं। एक समस्या अगर यहाँ पर शांत होता है तो वही दूसरे समस्या आपके सामने खड़े हो जाते हैं, जिसके कारण आपकी जिंदगी में जो पैसे के कारण होता है वह रह ही जाता है और बढ़ जाता है। लेकिन दोस्तों, हमारा आप सभी से विनम्र निवेदन यही है कि दोस्तों आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, ताकि दोस्तों आपको इस बात का पता चलेगा क्या किया वीडियो आपकी जिंदगी के लिए कितना आवश्यक है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले सर्वप्रथम इस वीडियो को एक लाइक करें। अगर आप भगवान महादेव, भगवान श्री कृष्ण के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव, जय ब्रह्मदेव जरूर लिखें, जिससे आपके सारे काम बन जाएंगे और त्रिदेव का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों जरूर लिखिएगा। और इसी के साथ अगर चैनल में नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको समय समय पर हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उसे आसानी से देख सकें। तो दोस्तों चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए ही अब वीडियो की शुरुआत करते हैं आपके राशिफल से और जान लेते हैं कि आखिर आज आपको कौन सी बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। तो सिंह राशि वालों दोस्तों, सकारात्मक दिनचर्या रहेगी। आपकी बहुत सी परेशानियों का हल निकलेगा। किसी नजदीकी मित्र या रिश्तेदार के साथ संबंधों में मधुरता आएगी। आप अपने आप को तनाव मुक्त महसूस करेंगे तथा अपने कार्यों में सफलता पाने के लिए थोड़ा स्वार्थी होना पड़ेगा। बाहरी गतिविधियों में समय व्यतीत करने से पैसा और ऊर्जा नष्ट होगी। अपने महत्वपूर्ण कार्यों में किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह अवश्य लें। ऐसा करना आपके लिए बहुत अधिक लाभदायक रहेगा।
और हां, व्यवसाय में वरिष्ठ लोगों के अनुभव को आत्मसात करना तरक्की में सहायक रहेगा। प्रॉपर्टी संबंधित व्यवसाय में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। इससे आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। किसी ऑन ऑर्डर को पूरा करने के लिए उधार लेना पड़ सकता है। घर से संबंधित गतिविधियों पर आपको सहयोग देना होगा। इससे परिवार काफी हद तक सुरक्षित महसूस करेगा तथा परिवार के किसी व्यक्ति के साथ अपनी भावनाओं के बारे में गहराई से चर्चा होने की वजह से समस्याओं को सुलझाना आपके लिए संभव होगा। समय सकारात्मक होने के बाद भी परिणामों का डर मन रहने से क्षमता के अनुसार काम करना आपके लिए संभव नहीं होगा। जो बातें आपको मानसिक रूप से कमजोर बना रही हैं उनमें बदलाव करने की कोशिश करें। करियर करियर का निर्णय लेते समय अन्य लोगों को महत्व क्यों दिया जा रहा है और ये सही है या गलत, इस बात का अवलोकन करना जरूरी होगा। तथा दोस्तों, आपको हम बता दें कि आप अपनी आंतरिक शक्तियों का अनुभव करेंगे, जिससे आपकी सोच सकारात्मक रहेगी। लोग आपके टैलेंट को पहचानेंगे। घर में किसी प्रियजन का आगमन हो सकता है। धन के मामले में किसी पर ज्यादा भरोसा न करें। साथ ही में दोस्तों, आपका पारिवारिक जिम्मेदारियों के प्रति अपना दायित्व समझना परिवार में खुशहाली लाएगा। आपकी छुपी हुई प्रतिभा को भी पहचान मिलेगी। घर में किसी मांगलिक कार्य होने जैसी योजनाएं भी बनेंगी। महिलाएं घर तथा व्यवसाय दोनों जगह तालमेल बनाकर रखने में कामयाब रहेगी तथा बीती हुई नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी ना होने दें। अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने से पहले उस पर एक बार पुनर्विचार करना जरूरी है। विद्यार्थियों को अपने शिक्षा संबंधी गतिविधियों में और अधिक मेहनत की जरूरत है। व्यवसाय व्यवसायिक कार्यप्रणाली में कुछ चुनौतियां रह सकती हैं, परंतु धैर्य बनाकर रखें। जल्दी ही परिस्थितियां सामान्य हो जाएं। साथ ही में दोस्तों, इन बातों का ध्यान रखें कि
वाद विवाद की स्थिति बनने पर अपने गुस्से और शब्दों पर काबू रखें, वरना स्थिति और अधिक बिगड़ सकती है। युवाओं को अपने किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए बहुत अधिक प्रयास करने होंगे, इसलिए व्यर्थ की गतिविधियों में अपना समय नष्ट ना करें। तथा व्यवसाय में कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी, हालांकि आपके द्वारा कार्य प्रणाली में लाया गया परिवर्तन उचित साबित होगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधी गतिविधियों में फायदा होगा। राजनीति से जुड़े लोगों को कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। नौकरी में अधिकारियों से मदद मिलेगी और इसी के साथ परिवारजनों के साथ किसी बात को लेकर मनमुटाव हो सकता है। समय अनुसार अपने व्यवहार में भी बदलाव लाना जरूरी है। एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करें तथा आज दिन भर घर के रखरखाव और त्योहार को लेकर व्यस्तता बनी रहेगी। किसी विशेष कार्य को लेकर व्यस्तता बनी रहेगी, परंतु इसके परिणाम भी बेहतरीन मिलेंगे। युवा वर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे। और हां, किसी नजदीकी संबंधी के साथ कुछ बहसबाजी हो सकती है, जिसकी वजह से आपके अंदर शक और वहम जैसी स्थिति बनने की थी आशंका है।
जल्दबाजी में आकर कोई भी निर्णय ना ले। इस समय व्यक्तिगत जीवन से जुड़े किसी भी कार्य में रिस्क लेना भी नुकसानदायक रहेगा तथा अधिकतर व्यावसायिक कार्य निर्विघ्न पूरे होते जाएंगे। इनकम सुधरेगी। नए काम और लोन के मामलों पर दोबारा विचार करने की जरूरत है। राजकीय मामलों निपटाने के लिए समय उचित है। ऑफिस में किसी सहयोगी के साथ कोई समस्या हो सकती है। कमजोरियों के कारण जो नुकसान हुआ है उससे सीख लेकर आगे के काम करें। शुरुआत में आपका विरोध होगा, लेकिन आपको अपने निर्णय पर टिके रहना होगा। आपके व्यवहार में बदलाव भी आएगा। लोगों के साथ गहरे संबंध बनाए रखें। लोगों को जो निर्णय समझ नहीं आते हैं उनके लिए खुद को गलत या दोषी न ठहराएं। लेकिन दोस्तों, इन बातों का भी ध्यान रखें कि महत्वपूर्ण काम पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो तुरंत फैसला लें। घर में भी साज सज्जा संबंधी किसी बदलाव पर योजना बन सकती है। महिलाएं पूरी तन्मयता के साथ सभी गतिविधियों को आसानी से व्यवस्थित करने में कामयाब रहेंगी। मौजूदा समय में चल रहे बिजनेस के कामों के साथ नए काम में भी फायदा बढ़ाने का मौका मिल सकता है। कला और मीडिया क्षेत्र से जुड़े व्यवसाय में आज अप्रत्याशित लाभ होने की उम्मीद है। विदेशी कंपनियों में कार्यरत लोगों को बॉस से प्रशंसा मिलेगी तथा भाग्य आपकी वित्तीय स्थिति पर मुस्कुरा रहा है और अधिक कमाई के कारण आपके खर्चे भी बढ़ गए हैं। अब समय आ गया है कि आप अपने खर्च पर नियंत्रण रखें। अब फिजूल खर्ची से बचना होगा। आपके परिजन या किसी करीबी के साथ ऐसा कुछ होगा कि आपके भीतर भी उससे अशांति आएगी। और इसी के साथ स्वास्थ्य और कल्याण राशिफल की बात करें तो दोस्तों, आप पिछले कुछ दिनों से अपनी सेहत पर कुछ कम ध्यान दे पा रहे हैं। अब समय आ गया है कि आप अपनी अतिरिक्त देखभाल करें। अगर आप अपनी सेहत के मामले में लापरवाही करेंगे तो आपको बुखार या दूसरी छोटी-मोटी तकलीफें हो सकती हैं। अपने किसी विश्वसनीय व्यक्ति को अपने दिल का राज बता सकते हैं। इससे आपको मानसिक रूप से काफी राहत मिलेगी। अगर जरूरत हो तो अपनी मानसिक स्थिति और जीवन शैली भी बदलें तथा प्यार और संबंध राशिफल की बात करें तो दोस्तों, आप अपनी नौकरी और कैरियर के लिए अधिक से अधिक समय समर्पित करने के कारण अपने प्यार और अपने साथी की अनदेखी कर सकते हैं। आपके साथी को काफी हद तक यह समझ आ चुका है, लेकिन अब वह अधीरता के संकेत दे रहा है, दे रही है। आपके लिए यह जरूरी है कि आप अपने व्यक्तिगत जीवन पर भी ध्यान दें, अन्यथा यह काफी संकट में आ सकता है। अभी तक आपने इस ओर ध्यान नहीं दिया है, इस ओर अपना ध्यान दें, अन्यथा काफी देर हो चुकी होगी। और हाँ, कैरियर और धन राशिफल की बात की जाए तो मित्रों, आज के दिन आपकी प्रतिभा को आपके उच्च अधिकारी पहचानेंगे और आपके कार्य क्षेत्र में आपकी काफी प्रशंसा होगी और साथ ही साथ आपको घर में उपहार भी मिल सकता है जो आपके दिन को प्रज्वलित करेगा और आप इसके हकदार भी हैं। आपने अपने करियर को उठाने के लिए बहुत प्रयास किए हैं, जिससे कि आपको अपने कार्य की सराहना मिलेगी और अब उनके फल मिलने का समय भी है।
आज के दिन आप कुछ महंगी खरीदारी में भी व्यस्त रहेंगे तथा संबंधों में उलझन, दोहरे अर्थों वाली बातचीत तथा गलतफहमियां आज पूरे दिन आप पर हावी रहेंगी, लेकिन इससे किसी नुकसान की बजाय मनोरंजन की उम्मीद ज्यादा है। इसीलिए इनके बारे में चिंता करने की बजाय अपने मूड को हल्का फुल्का रखें और हो रही घटनाओं का आनंद उठाएं। यदि आप ऐसा करेंगे तो दिन बहुत खुशगवार गुजरेगा। तथा जहां तक आपके स्वास्थ्य और फिटनेस रूटीन का सवाल है, आप कुछ दिनों से लापरवाही कर रहे हैं। अब समय आ गया है कि आप वापस ट्रैक पर आ जाएं, नहीं तो आपने अपनी फिटनेस को लेकर जो जो प्रयास किए हैं वे सब व्यर्थ हो जाएंगे। हालांकि यह भी ध्यान रखें कि इसे लेकर खुद को बहुत अधिक परेशान नहीं करें, नहीं तो जल्दी ही आपका जोश खत्म हो जाएगा। सब चीजों को लय में वापस आने के लिए केवल जिम में 30 मिनट बिताना काफी होगा। और मित्रों, इन बातों का भी ध्यान रखें कि अध्यात्म की सहायता लेने का सही समय है, क्योंकि मानसिक तनाव को मार भगाने के लिए सबसे बेहतरीन विकल्प है ध्यान और योग। आपकी मानसिक शांति मजबूती को बढ़ाने में कारगर रहेंगे। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपके पास पर्याप्त धन नहीं है तो आज घर के किसी बड़े धन संचित करने की सलाह लें। तो दिन चढ़ने पर किसी पुराने दोस्त से सुखद मुलाकात होगी। अपने प्रिय के साथ आज अच्छी तरह बर्ताव करें। थोड़ा सा मूल भाव और चतुरता काफी फायदा पहुंचा सकती है तथा अनजान लोगों से बात करना ठीक है, लेकिन उनकी विश्वसनीयता जाने बिना उनको अपने जीवन की बातें बताकर आप अपना वक्त ही जया करेंगे और कुछ नहीं। जीवन साथी के साथ वाद विवाद होने क्या काफी संभावना है तथा आज का दिन ग्रहों की स्थिति के कारण उलझन में डालने वाला रहेगा। आप किसी परेशान करने वाली समस्या के बारे में लगातार सोचते रहेंगे, लेकिन केवल सोचते रहने से कुछ समाधान हाथ न लगेगा। आप जैसा सोच रहे थे आज आपको उससे विपरीत सूचनाएं मिलेंगी, जिसके कारण आपको अपने पहले से सोचे हुए में बदलाव करना पड़ेगा। और हां दोस्तों, आपका कार्य के समय हर छोटे बिंदु का मूल्यांकन और हर कार्य को पूरा करने के लिए सावधानी बरतना आपके वरिष्ठ अधिकारियों का ध्यान आपकी ओर आकर्षित करेगा। आपको और अधिक जिम्मेदारी दी जाएगी। आपको अपने सामान्य कुशल तरीके से इनसे निपटना होगा ताकि ये आपके कैरियर के अवसरों में आने वाले समय में वृद्धि कर सके। आपकी वित्तीय स्थिति में सुधार आएगा, लेकिन आपको बुद्धिमानी से निवेश और देखभाल के साथ अपने अग्रिम सालों के लिए योजना बनानी होगी। तथा आज आपके लिए बहुत सारा काम है, व्यस्त रहेंगे। जल्दी के चक्कर में अपने किसी शुभचिंतक को नाराज ना करें, नम्र बने रहें। आपकी सकारात्मकता के कारण नए अवसर मिलेंगे। धीरज रखें, परिवर्तन ही शाश्वत नियम है, इसलिए बदलाव तो आपके जीवन में भी होना ही है। तथा आपका शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा है, लेकिन आपकी भावनात्मक स्थिति काफी नाजुक है। कोई भी तनाव या भावनात्मक दबाव अपना असर जरूर दिखाता है। आप जरूरत से ज्यादा संवेदनशील भी महसूस कर रहे हैं। अगर आप अपने तनाव से निपटने का अच्छा सा समाधान नहीं करते तो आपका स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। के साथ अपने अनुभव के कारण आपके व्यक्तित्व में बदलाव आएंगे। गलत बातों में बदलाव करना जरूरी होगा, वरना आप खुद को मानसिक स्वरूप से कमजोर बना लेंगे। जीवन की अटकी हुई कई बातों को गति मिल सकती है। पैसों से संबंधित चिंता छोड़कर केवल काम की क्वालिटी पर ध्यान देते रहे तथा चतुराई और विवेक से काम लेना परिस्थितियों को आपके पक्ष में करेगा। इसलिए भावनाओं में बहकर कोई भी निर्णय ना ले। बच्चे की किलकारी से संबंधित शुभ सूचना मिलने से घर में उत्सव का माहौल रहेगा तथा जीवन में जो निर्णय ले रहे हैं उस बारे में विचार करके खुद के लिए तनाव न बढ़ने दें। पैसों से संबंधित लिए निर्णय सही साबित होंगे। किसी व्यक्ति के सुझाव पर गहराई से विचार करें। परिवार से जुड़ी बातों का खुद पर तनाव न बढ़े, इस बात का ध्यान रखना होगा। और हाँ दोस्तों, व्यक्तिगत समस्याएं मानसिक शांति को भंग कर सकती हैं। मानसिक दबाव से बचने के लिए कुछ रोचक और अच्छा पढ़ें। इस राशि के बड़े कारोबारियों को आज के दिन बहुत सोच समझकर पैसा निवेश करने की जरूरत है। परिवार वालों का हंसी मजाक भरा बर्ताव घर के वातावरण को हल्का फुल्का और खुशनुमा बना देगा। आपके प्यार को न सुनना पड़ सकता है। वेब डिजाइनर्स के लिए बेहतरीन दिन है। पूरी एकाग्रता से काम करें क्योंकि आज आप चमक सकते हैं। कुछ लोगों को विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। वक्त से हर काम को पूरा करना ठीक होता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने लिए भी वक्त निकाल पाते हैं। अगर आप हर काम को कल पर टालते हैं तो अपने लिए आप कभी समय नहीं निकाल पाएंगे। मुमकिन है कि आपका जीवन साथी आज आपके लिए पर्याप्त समय न निकाल पाए तथा काम काज की तरफ जरा ज्यादा गौर करने की जरूरत है। होशियारी से निवेश करें। दोस्त शाम के लिए कोई बढ़िया योजना बनाकर आपका दिन खुशनुमा कर देंगे। आप इस दिन को अपनी जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। अगर आप प्यार में डूबने के मौके को आज यूं ही न गवाएं तो आप जीतोद मेहनत और धीरज के बल पर अपने उद्देश्य हासिल कर सकते हैं। आज के दिन आपके कुछ दोस्त आपके घर में आ सकते हैं और उनके साथ आप समय बिता सकते हैं। हालांकि इस दौरान शराब, सिगरेट जैसे पदार्थों का सेवन करना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। आंखें दिल की बातें बयान कर देती हैं। यह दिन अपने जीवन साथी के साथ इसी भाषा में बात करने के लिए है तथा आंख के मरीज प्रदूषित जगहों पर जाने से बचें क्योंकि धुआं आपकी आंखों को और नुकसान पहुंचा सकता है। अगर मुमकिन हो तो सूरज की तेज रोशनी से भी बचें। बोलते समय और वित्तीय लेन देन करते समय सावधानी बरतने की जरूरत है। आप सभी पारिवारिक कर्जे खत्म करने में कामयाब रहेंगे। आज आपकी मुस्कान बेमानी है, हंसी में वो खनक नहीं है, दिल धड़कने में आनाकानी कर रहा है क्योंकि आप किसी खास के साथ की कमी महसूस कर रहे हैं। आज अनुभवी लोगों से जुड़ कर जानने की कोशिश करें कि उनका क्या कहना है। कोई रोचक मैगजीन या उपन्यास पढ़ के आज के दिन को आप अच्छी तरह से व्यतीत कर सकते हैं। संभव है कि शुरुआत में जीवन साथी की ओर से आपको कम ध्यान मिले, लेकिन दिन के अंत तक आपको महसूस होगा कि वह आपके लिए ही कुछ कुछ करने में व्यस्त था। और इसी के साथ दोस्तों, इन बातों का ध्यान रखें कि चाहे जितनी भी कठिनाइयां हों, आपका विश्वास बढ़ता रहेगा। अंतिम परिणामों को ध्यान में रखते हुए प्रयत्न जारी रखें। जिन बातों की वजह से दिक्कतें हो रही हैं वह सुलझने लगेंगी। किसी व्यक्ति से प्रेरित होकर आप खुद में सुधार करने के लिए प्रयत्न बढ़ाएंगे। व्यक्तिगत जीवन से जुड़े निर्णय पर टिके रहें तथा स्थितियां और घटनाएं इस प्रकार बदलेंगे कि आपको पहले से सोच समझकर लिया गया एक फैसला बदलना पड़ डी सकता है। आपको जीवन में आने वाली चीजों के प्रति अधिक जिम्मेदार रवैया अपनाना होगा। आप अपने पहले तय किए गया कार्यक्रम के अनुसार नहीं चल पाएंगे, क्योंकि आपको कुछ अप्रत्याशित घटनाओं के कारण अपना कार्यक्रम बदलना पड़ डी एच सकता है। इस अप्रत्याशित घटना के कारण आपके छोटी अवधि के लगभग सभी कार्य प्रभावित होंगे। और हां, स्वास्थ्य और कल्याण राशिफल की बात की जाए तो दोस्तों, आज आप खुद को किसी ऐसे आदमी की वजह से गुस्से में अनियंत्रित पाएंगे जो बिना बात आपकी सब चीजों में टांग अड़ाता रहता है। इससे आप बेहोश भी हो सकते हैं, इसीलिए अपना ध्यान रखें और इस आदमी हकराप तरोताजा भी होंगे और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। तथा प्यार और संबंध राशिफल की बात करें तो आज अग दिन आपके लिए बहुत खास होगा। आपको अपने मन की बात बताने का मौका मिल सकता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आपके मुंह से कुछ ऐसा ना निकले जिसके लिए बाद में आपको पछताना पड़े जाए। अपनी बात छोटे और अर्थपूर्ण तरीके से पूरी करें। आपको अपने पार्टनर से खुलकर बात करने के और भी मौके मिलेंगे। जो बात आपके मन में कई दिन से है उसे सामने आने दें। तथा कैरियर और धन राशिफल के बारे में बात करें तो आप आज कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी लें। अगर आप इसे अच्छी तरह से करते हैं तो आपको एक दैनिक आधार पर इस तरह की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। इसके साथ वेतन में वृद्धि भी आएगी, इसलिए ईमानदारी से काम करते रहे और लगातार अपने आप को प्रेरित करते रहे। हो सकता है कि लाभ आज दिखाई न दे, लेकिन आप एक बेहतर जीवन के लिए कल की दिशा में काम कर रहे हैं। अपने कार्य को पूरा करने के लिए अपनी रचनात्मकता का प्रयोग करें। आज आप अधिकार जताने के मूड में हैं। आप सबसे आगे रहकर अपना अधिकार जताना चाहते हैं। इस बारे में सावधान रहें कि आपको अभिमानी न समझा जाए। आप न चाहते हुए भी किसी को परेशान कर सकते हैं। अगर आपको लगता भी है कि आप सब जानते हैं और सबसे बेहतर कर सकते हैं, तब भी कार्य में औरों का सहयोग लेने की कोशिश करें। और इसी के साथ जीवन में कई बार चीजें अपने हिसाब से होती हैं और जब कोई भी चीज अपने हाथ में न हो तो धीरज और शांति से इंतजार करने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचता। आय अगर आप बेचैनी तथा अधीरता दिखाएंगे तो आपकी सेहत पर बुरा असर पड़ देगा। आय किसी हिस्से में दर्द महसूस कर सकते हैं। आय आराम करें और कोई अच्छा सा खुश कर देने वाला संगीत सुनें, आपको काफी राहत महसूस होगी। तथा आप अचानक अपने भीतर काफी आत्मविश्वास महसूस करेंगे और आपको अपने रोमांटिक संबंध के मामले में भी अपनी अलग पहचान को समझने की जरूरत है।
आपको यह समझ आने लगेगा कि मर्यादित सीमाओं से वास्तव में संबंध में और मर्यादा और सम्मान आता है। आप पहली बार अपने आप से ये सीमाएं लागू करने की सोचेंगे। इस बारे में आपकी सोच काफी स्पष्ट है कि आपको अपने रिश्ते में क्या नहीं चाहिए तथा आप में लोगों के जीवन में एक फर्क लाने एवं उनकी सहायता का भाव रहेगा। आप धर्मार्थ कार्य में शामिल हो सकते हैं जो कि आपका समय और प्रतिबद्धता को छीन सकता है। आपको यह निर्णय लेना होगा कि धर्मार्थ कार्यों से जुड़े रहकर कुछ करना चाहते हैं जिससे आपके वित्तीय स्थिति पर प्रभाव पड़े या वापस अपने कार्य क्षेत्र से जुड़कर धन की वृद्धि करना चाहते हैं। और हाँ, इन बातों का ध्यान जरूर रखें कि आज अप्रत्याशित रूप से काफी खर्च हो सकता है। आप कोई ऐसी चीज खरीद सकते हैं जिसकी आपको जरूरत नहीं है लेकिन आपको अच्छी लगती है। इससे आपकी वित्तीय स्थिति काफी प्रभावित भी होगी। अपनी इस खर्च करने की प्रवृत्ति पर नियंत्रण रखें तो दिन शांति से गुजर जाएगा। आपको आज कुछ नई वित्तीय योजनाएं भी पता चलेंगी तथा जो लोग विलासिता के सामान के व्यवसायों में शामिल हैं वे लोग आज बहुत लाभ में रहेंगे और साथ ही साथ जो लोग स्वरोजगार में हैं वे भी अपनी दरों में बढ़ोतरी कर सकते हैं और साथ ही साथ मन वांछित राशि की प्राप्ति कर सकते हैं। उन लोगों पर ध्यान न दें जो लोग आपकी सराहना करने में विफल रहते हैं। बस अपनी विशेषज्ञ कौशल से लाभ प्राप्त करने की इच्छा रखने वालों के महत्व को आप स्वीकार करें तथा आज के दिन आपसे बहुत सारी अपेक्षाएं रहेंगी। आप अपने वर्तमान घर या नौकरी में बदलाव का फैसला ले सकते हैं। कशमकश में न रहें, बदलाव होना अच्छा ही रहेगा। आपको किसी ऐसे आदमी से बात करके अप्रत्याशित सहायता मिल सकती है जो चुपचाप आपकी भलाई चाहता रहा है। तथा आज के दिन हालांकि आप अपनी नौकरी और कार्य क्षेत्र से काफी संतुष्ट हैं, परंतु क्रोध के कारण आप अपना आपा खो सकते हैं और किसी सहकर्मी से आप विवाद में फंस सकते हैं। इन घटनाओं की वजह से कोई लापरवाही भरा निर्णय न ले जो कि आपके लिए अच्छा न हो। आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, अन्यथा आप इन घटनाओं की वजह से ऐसी नौकरी छोड़ सकते हैं जिससे आप काफी संतुष्ट हैं। घर पर पवित्रता का वातावरण बना रहेगा और चिंताएं नहीं रहेंगी। इसीलिए अपने परिवार के साथ रहें और खुशियां बांटें। आपको जीवन में निराशा से दो दो हाथ करने का नया तरीका निकलना होगा जो आपके भीतर कई कारणों से भरी हुई है। आपकी भीतरी शक्ति समाधान तलाशने में मदद करेगी। और इसी के साथ अगर उपाय एक बात की जाए तो दोस्तों, पीपल वृक्ष की ग्यारह प्रदक्षिणा करना एवं उसके नीचे नाग मूर्ति की प्रतिष्ठा करना नौकरी और बिजनेस के लिए लाभकारी रहती हैं तथा भगवान विष्णु जी की आराधना करें और उनकी पूजा पाठ करें, जिससे आपके सारे सपने सच हो जाएंगे।